नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। बहुत अच्छी गुड न्यूज़ आपके लिए ये है कि जो Airforce के स्टूडेंट है काफ़ी टाइम से बोल रहे हैं कि वैकेंसी कब आने वाली है, तो वैकेंसी आने का इंतज़ार जो है वो ख़त्म हो चुका है और बहुत ही अधिक पदों पर 235 पदों पर जो है भर्ती आ चुकी है। 30 दिसंबर तक आपको आवेदन कर देने हैं। पूरी जानकारी हम इस वीडियो में लेंगे। उससे पहले जो कैंडिडेट नए हैं वो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली जो इन्फॉर्मेशन है, जो नई अपडेट्स हैं वो आपको टाइम टाइम पे मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। तो जी हाँ, जैसा कि मैंने बताया, Indian Airforce में 235 पोस्ट के लिए यहाँ पे भर्ती आ चुकी है। 30 दिसंबर तक आपको आवेदन करना है। सबसे पहले तो ये कि कौन से कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल होंगे। तो देखिए, जो भी कैंडिडेट हैं उनका जन्म जो है वो 2 जनवरी 1996 से पहले नहीं हो और 1 जनवरी 2002 के बाद नहीं हो। मतलब 2 जनवरी 1996 से 1 जनवरी 2002 के बीच में जो है वो आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, तो ही आप इस भर्ती में शामिल हो पाएंगे। देखिए, ये जो उम्र सीमा की जो गणना की जाएगी वो यहाँ पे इन्होंने बताया है कि 1 जनवरी 2022 के आधार पर जो है आपकी उम्र सीमा की गणना की जाएगी। अब देखिए यहाँ पर और क्या अपडेट यहाँ पे आई हुई है। Indian Airforce ने फ्लाइंग ब्रांच और ग्राउंड ड्यूटी technical व non-technical ब्रांच के लिए एडमिशन टेस्ट आयोजित करना शुरू कर दिया है। जल्दी आयोजित होने वाले हैं ये। इन पदों के अनुरूप शारीरिक एवं शैक्षणिक योग्यता रखने वाले अभ्यर्थी निर्धारित प्रारूप में आवेदन कर सकते हैं। इनमें फ्लाइंग ब्रांच के 69 पद हैं यहाँ पे, ग्राउंड ड्यूटी technical के 96 पद हैं एवं ग्राउंड ड्यूटी non-technical के 70 पद हैं। तो काफ़ी अच्छी पोस्ट यहाँ पर दी गई है, ये यहाँ देख सकते हैं आप। इसकी ऑफिशियल जो वेबसाइट है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगी आपको। ये लिंक है, यहाँ आप देख भी सकते हैं। तो आपको 30 दिसंबर 2020 तक इसके लिए आवेदन कर देने हैं। अब देखिए, यहाँ पर आपको बच के रहना है जो झूठी अफवाहें फैलाते हैं और ऐसे ही जो है फेक पोस्ट कर देते हैं यूट्यूब पे या फेसबुक वगैरह पे, वहाँ से आप देखते हैं और आप ढूंढते हैं कि कैसे हम ऑनलाइन आवेदन करें, तो उन सब से आपको बच के रहना है। मैं डायरेक्ट आपको लिंक प्रोवाइड करवा दूंगी, ओरिजिनल ऑफिशियल साइट का लिंक, तो डायरेक्ट आप वहां जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, मतलब रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। चयन प्रक्रिया कैसे होगी, थोड़ी इसकी जानकारी हम लेंगे। तो जो चयन प्रक्रिया है, देखिए उसके बारे में बात करते हैं। तो इन सभी पदों के लिए योग्य तथा दक्ष अभ्यर्थियों का चयन लिखित परीक्षा, फिजिकल टेस्ट एवं मेडिकल जांच के बाद तैयार जो लास्ट में मेरिट लिस्ट होगी उसके अनुसार किया जाएगा। तो कोई भी एजेंट वगैरह है उनके चक्कर में आपको नहीं आना है। पूरा सही तरीके से जो है फिजिकल, मेडिकल और रिटन एग्ज़ाम के तहत जो मेरिट लिस्ट बनेगी उसके अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन यहाँ पे होगा। अब देखिए यहाँ पर आपकी शैक्षणिक योग्यता यानी क्वालिफिकेशन जो है वो क्या होनी चाहिए इसके लिए, तो मैं इसको जूम करके आपको दिखा देती हूँ। ये आप देख सकते हैं, आपकी जो टेन प्लस टू है वो मैथ और फिजिक्स के साथ जो है पचास फ़ीसदी न्यूनतम अंक होने चाहिए। और जो आ, कोई भी स्ट्रीम में आपकी या ग्रेजुएट हैं आप तो उसके अंदर आपके साठ फ़ीसदी अंक होने चाहिए। माना ये कि इसमें होने चाहिए बीटेक और बीई। इसके अलावा अगर आप non-technical एडमिनिस्ट्रेशन में जाते हैं या लॉजिस्टिक्स में जाते हैं तो आपकी बैचलर डिग्री में भी आपके साठ परसेंट होने चाहिए और इसके लिए बीकॉम में न्यूनतम साठ प्रतिशत अंकों का होना ज़रूरी है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या मैं जो इसकी वेबसाइट का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो वहाँ जाकर आप इसको फुली डिटेल के साथ पढ़ पाएंगे। ठीक है, आयु सीमा ये मैं पहले आपको बता ही चुकी हूँ। देखिए दोबारा एक बार देख लेते हैं। इसके लिए 20 साल न्यूनतम उम्र सीमा निर्धारित की गई है। फ्लाइंग ब्रांच के लिए 24 साल अधिकतम उम्र सीमा है, मतलब न्यूनतम 20 सीमा और अधिकतम 24 सीमा है। आवेदकों का जन्म जो है वो 2 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे से पहले नहीं हुआ हो और 1 जनवरी 2002 के बाद नहीं हुआ हो। और अब बात करते हैं ग्राउंड ड्यूटी technical एवं non-technical के लिए 26 साल अधिकतम उम्र सीमा तय की गई है। वेतमान यहाँ पर देख लेते हैं, तो यहाँ पर फ्लाइंग ऑफिसर के रूप में आपको छप्पन हज़ार सौ और एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये के बीच में जो है वो आपका वेतमान रहेगा। और अलग से जो आपको बेनिफिट्स मिलते हैं वो अलग है इसमें। तो काफ़ी अच्छा मौका है, बहुत ही सुनहरा अवसर है आपके सामने। यहाँ पर 235 पदों पर पोस्ट निकली हुई है, ज़रूर इसका आवेदन करें। और एक बार फिर मैं कहना चाहूँगी कि जो नए कैंडिडेट हैं एक बार चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप मिस ना करें। Thank you so much.